बहुदन समाट पार्टी पंजाब के अंदर बड़ी ताकतवर नजर आ रही है तमाम सारी छेद्रिय पार्टिया अब बहुदन समाट पार्टी के पीछे लग चुकी है कह रही कि हमारे साथ कर लो गड़ बंदन जी हाँ दोस्तों मैं हूं इंजिनियर स्निहा और आप देख अगर आप हमारे चैनल पर नए है तो इसे सब्सक्राइब कर लीजे साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना ना भूले हमारे वीडियो को लाइक करें कमेंट करके अपनी प्रतिक्रिया दे साथ ही अपने दोस्तों रिष्टेदारों में श्यर करना ना भूले आज हम बात कर रहे जो बहुजन समाथ से विरोधी नीतियों के तहट जो काम कर रही है उस पर बहुजन समाथ पार्टी हर दिन बदिन आवाज उठाते हुए नजर आ रही है बहुजन समाथ पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष जस्वीर सिंग गड़ी इन्होंने दो दिन पहले ही कॉन्फरें और शिरोमनी अकाली दल जो है अब बहुजन समाथ पार्टी के इड्द गिर्द घूम रही है और बहुजन समाथ पार्टी से वो अनुरोध कर रहे है कि हमारे साथ बने और आने वाले विधान समाथ चुनाव को लेकर वो नई रणिती बनाना चाहते है आपको बता दे कि अब तक तीन मिटिंगे वहाँ पर हो चुकी है लेकिन अब तक कोई भी फैसला सामने नहीं आया है रही बात गडबंदन की तो बहुजन समाथ पार्टी का ऐसा नियम है कि इस गडबंदन को लेके तमाम सारे जो फैसले है वो बहुजन समाथ पार्टी की राष्ट्र अद् करेश की कमिटी यह एक तरफ संगटन के धाचे को मद्बूत करने में लगी हुई है तो वही दूसरी तरफ कांग्रेस की जो सेडूल कास्ट ओबीसी और मैनरोटी के को लेकर जो विरोधी नीतिया है उसे भी बहुजन समाच को बताने के लिए लगातार काम कर रही है यही यही नहीं तो बहुजन समाच के विद्यार्थियों के स्कॉलर्शिब रोल नंबर जो रोके गया है युनिर्सिटीज में इन तमाम मुद्दों को लेकर बहुजन समाच पाटी जो है उन्होंने वहां की सरकांग्रेस सरकार को अल्टिमेटम तक दे दिया है और ऐसे में बह रहे दाथिंग पर जय भीम जय भारत बहुजन विचारधारा को घरघर तक पहुचाने के लिए हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें कमेंट करें शेयर करें और बेल आइकन की घंटी दवाना ना भूले